नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.nainsubha.org naisubeh.org असलाम अलेकुम नई सुभा के इंडिपेंडिन्ट लिविंग प्रोग्राम के और्डियो लेर्निंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूं मिस्त दुरानी आज हम बनाना सीखेंगे होट एंड सौर सूप होट एंड सौर सूप बनाने के लिए हमें जिन अज़जा की जरूरत है उन में शामिल हैं कुकिंग ऑईल बन टेबल स्पून बारीक कटा हुआ लहसन गेर टेबल स्पून बॉनलेस चिकन जूलियन कट दो सो ग्राम गाजर जूलियन कटी हुई देड़ कप बन गोवी जूलियन कटी हुई देड़ कप शिमला मिर्च जूलियन कटी हुई देड़ कप नमक देड़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर देड़ टी स्पून पिसी लाल मिर्च देड़ टी स्पून जखनी मिर्च पाउडर देड़ टी स्पून चीनी 1.5 टेबल स्पून, यखनी 4-5 कप, चिली गारलिक सॉस 1.5 टेबल स्पून, सिरका 2 टेबल स्पून, चिली सॉस 3 टेबल स्पून, सोया सॉस 4 टेबल स्पून, कैचप 5 टेबल स्पून, कॉन फ्लोर 3-4 टेबल स्पून, पानी 1.5 कप, हरी प्यास 3-4 टेबल स्पून, अ अंड़ी की सफेदी एक से दो अदद भगार या तड़का लगाने के लिए जिन अच्छा की हमें ज़रुरत है उन में शामिल हैं लैसन वारी कटा हुआ डिर टेबल स्पून कुटी लाल मिर्च डिर टेबल स्पून नमक एक चुटकी ऑईल 4-5 टेबल स्पून तिल 20 स्पून तरकीब पतीली में 4-5 टेबल स्पून ऑईल डाल दें अब इसमें चिकन डालें और इसे 3 मिनट तक अच्छे से फ्राइ करें जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए उसके बाद गाजर, गोबी और शिमला मिर्च को इसमें डालके अच्छी तरह से मिक्स कर लें सबजी के ब और इसे बॉल होने रख दें अब इसमें तमाम सॉस्स मिक्स करके लाल दे और इसे मध्न पकने दे अब इसमें आप KIR खूल के डाल दे और इसमें जब kg और इसम जाए कि गारा और जाए अब इसमें अंड़ी की सफेदी प्रैट के डालें और एक मिलिट तक दाले रहे c निकाले, भगार डाले, उपर से हरी प्यास की गार्डिशिंग करें और इंजाए करें ये थी हमारी आज की रेसिपी, अगली रेसिपी में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए, अल्ला हाफुस्थ ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानेट से पेश किया गया, अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए